नमस्कार साथियों, मैं जोगिंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म SSC maker पर। जैसा कि आप सभी को पता है, आपकी जो क्लास है ये, जैसा कि मैंने आपको बताया था, एक सीरीज है आप लोगों के लिए शॉर्ट वीडियो की। इसमें जो है माइंड मैप के जरिए जो है हम सारी जो एक कोई पर्टिकुलर एक टॉपिक लेते हैं और उस टॉपिक को जो है हम एक माइंड मैप के जरिए समझ लेते हैं कि एक्चुअल में चीज़ क्या है, है ना। आज इसी तरह का आपका जो टॉपिक है वो है warren hastings, जो कि भारत में बंगाल का पहला गवर्नर जनरल रहा था, उसके बारे में। थोड़ा बड़ा है क्योंकि इसमें बहुत सी चीज़ें हैं जो नई हैं, जो आप लोगों के लिए नहीं है, जो शायद आपने इससे पहले ना जानी हो। उन सब चीज़ों को ले के लिए यहाँ देखेंगे और उम्मीद है कि मुझे उसके आज दो माइंड मैप बने। पहले तो एक ही करेंगे, उम्मीद है कि दो उसके बने। ठीक है, चलिए किसके बारे में हम बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं warren hastings के बारे में। <clears throat> वारेन हेस्टिंग, ठीक। <clears throat> तो बोर्ड भी छोटा सा लग रहा है यार, एक मिनट, हाँ। <clears throat> ठीक है, कौन? वारेन हेस्टिंग। ठीक, सबसे पहले देखो, एक तो याद रखना ये कौन था, ये अंग्रेजी गवर्नर जनरल था और वो भी बंगाल का पहला। ठीक है, इसके शासनकाल में जब ये भारत में रहा था उस समय क्या से क्या हुआ है उन सबको हम यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, याद रखिएगा ये क्या था, ये बंगाल का <clears throat> प्रथम क्या था, गवर्नर जनरल था। क्या था? बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था, ये आपको याद रखना है। इसी के समय में 1773 में जब ये आया था ना, उस समय 1773 में एक रेगुलेटिंग एक्ट, क्या रेगुलेटिंग एक्ट जो है ये पारित हुआ था और इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो गवर्नर था ये कन्वर्ट कर दिया किसमें, ये जो गवर्नर था ये कन्वर्ट कर दिया गया किसमें, गवर्नर जनरल में। जी डैश जी मतलब गवर्नर जनरल में। ठीक है, बाद में आपको लगे कि जी जी क्या लिख दिया तो <laughs> गवर्नर जनरल है। ठीक है, इसे कन्वर्ट कर दिया किसमें, गवर्नर जनरल में। और इसके समय ये पारित हुआ था, इसीलिए ये बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बना। इससे पहले बंगाल में गवर्नर हुआ करते थे और बंगाल का पहला गवर्नर था कौन, तो याद रखिएगा रॉबर्ट क्लाइव। ठीक है, तो ये याद रखिएगा 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आया, उसके तहत ये पहला गवर्नर जनरल बन गया, ये याद रखिएगा। इस जो रेगुलेटिंग एक्ट है इसमें यह कहा गया कि जो गवर्नर जनरल है इसका कार्यकाल निश्चित कर दिया गया, इसका जो कार्यकाल था ये निश्चित कर दिया गया कितना, पांच ईयर, पांच साल कि ये जो <clears throat> Warren Hastings है, इसका जो कार्यकाल है ये पांच वर्ष निश्चित कर दिया गया कि जो भी गवर्नर जनरल के पद पर आएगा वो पांच साल तक जो है पद पर रहेगा। ठीक है, ये हो गया। अच्छा, <clears throat> ये कब से कब तक रहा है गवर्नर जनरल? तो याद रखिएगा गवर्नर जनरल के पद पर यह रहा है सत्रह सौ चौहत्तर से पिचासी तक, यानी कि टू टर्म, दो बार लगातार ये रहा है। इसका जो टर्म था ये टू टर्म है, दो बार ये पद पर रहा है। कितने? टू टर्म, यानी कि दो बार जो है ये पद पर रहा है। ठीक है, अच्छा, इसके समय में और कौन सी अच्छी बात हुई है? तो याद रखिएगा warren hastings के समय में ही जो है ये अपना जो राष्ट्रीय या आपका कह सकते हैं राजकीय कोषागार जो था, राजकीय कोषागार मतलब जो भी आ, कोष वगैरह था ना, इसको इसको इसने ट्रांसफर कर दिया था। कहाँ? इसने ये पहले मुर्शिदाबाद में था। कहाँ था? मुर्शिदाबाद में था, और इसको इसने ट्रांसफर कर दिया कहाँ पर? तो इसने इसे ट्रांसफर कर दिया था कलकत्ता में। मुर्शिदाबाद से कलकत्ता ले आया था ये अपना राजकीय कोषागार, ये याद रखिएगा। ठीक, अच्छा, इसके साथ में ही आपको और क्या याद रखना है? इसके साथ में ही आपको याद रखना है इसने हर जिले में जितना इसके अंडर था उसके हर जिले में इसने फौजदारी और दीवानी न्यायालय ओपन करवाए थे। क्या किया रहे थे इसने? फौजदारी व दीवानी न्यायालय क्या करवाए? स्थापित करवाए। कहां पर? प्रत्येक जिले में। कहां? प्रत्येक जिले में। हर जिले में इसने दीवानी और जो फौजदारी हैं ये न्यायालय जो है ये इसने <clears throat> स्थापित करवाए थे, ये याद रखिएगा। अच्छा, इसके अलावा हाँ ठीक दिख रहा है, दिक्कत नहीं है, मुझे लगा कहीं दिख ना रहा हो, दिख रहा है। ठीक है, अच्छा, प्रत्येक जिले में करवाए। अच्छा, इसके अलावा याद रखिएगा इसी ने बंगाल का द्वैध शासन, इसी के समय में बंगाल का द्वैध शासन जो है इसे समाप्त कर दिया था इसने। पूछे कि गवर्न जब इसने समाप्त किया था तब ये गवर्नर जनरल था या गवर्नर? ये सिर्फ गवर्नर था। उस समय क्या था? उस समय ये सिर्फ गवर्नर था। कब? सत्रह सौ बहत्तर में इसने समाप्त किया था। ये जो द्वैध शासन था इसे सत्रह सौ बहत्तर में इसने समाप्त किया था। और इसी द्वैध शासन को समाप्त करने के साथ साथ इसने आदेश दिया था, किसे? कंपनी को। क्या आदेश दिया था इसने कंपनी को? इसने कंपनी जो भी मतलब इनकी पूरी कंपनी थी उसमें इसने आदेश दिया था कि आ, इसे समाप्त करने के साथ साथ ही कि आ, जो बंगाल है, बिहार है, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, इसके प्रशासन की जिम्मेदारी भी कौन ले? कंपनी ले। ठीक है, <clears throat> बंगाल, बिहार, और उड़ीसा, बंगाल, बिहार और उड़ीसा, इनके, इनकी प्रशासनिक जिम्मेदारी, इनकी क्या प्रशासनिक उत्तरदायित्व। इससे पहले जो प्रशासनिक उत्तरदायित्व था वो इनका था नहीं, है ना, पर इन्होंने कहा था इसके साथ कि प्रशासनिक उत्तरदायित्व भी संभालना पड़ेगा। बंगाल, बिहार और उड़ीसा आदेश आया, द्वैत शासन समाप्त किया गया सत्रह सौ बहत्तर में। ठीक है, <clears throat> किसने आदेश दिया? आ, ये दिया था warren hastings ने। ठीक है, इसके साथ साथ याद रखिएगा इसी के समय में मनु स्मृति, क्या है, इसी के समय में मनु स्मृति का अनुवाद भी हुआ था। ठीक है, <clears throat> अच्छा, इसी के समय में याद रखिएगा गीता का अनुवाद भी हुआ है, इसी के शासनकाल में हुआ है ये, बहुत कुछ हुआ है इसके शासनकाल में। और ये सब इसकी एक एक लाइन जो है आपकी इंपॉर्टेंट है, एक एक लाइन आपके एग्जाम के लिए जरूरी है। गीता का अनुवाद हुआ, साथ में याद रखिएगा इसी के समय में अभिज्ञान शाकुंतलम, अभिज्ञान शाकुंतलम इसका भी अनुवाद हुआ है। कब कब हुआ है? तो अगर बात की जाए सब अभिज्ञान शाकुंतलम तो इसका अनुवाद हुआ है 1789 में। गीता के अनुवाद की अगर बात की जाए तो याद रखिएगा ये हुआ है 1785 में। और मनुस्मृति के अनुवाद की बात की जाए <coughs> तो यह हुआ है 1776 में। कब हुआ है? 1776 में। सॉरी ये 75 है, 1775 और ये है 1779। ठीक है, ये तीनों जो अनुवाद हुए हैं ये किस भाषा में हुए हैं? तो याद रखिएगा ये तीनों जो अनुवाद हैं ये हुए हैं इंग्लिश में। इसमें इंग्लिश लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज में जो है ये अनुवाद हुए हैं, ये याद रखिएगा, पूछ लेता है कब कब हुए। ठीक है, अच्छा <clears throat> इसके साथ ही आपको याद रखना है कि इसी के समय में प्रथम मदरसा, प्रथम मदरसा जो है ये इसने स्थापित करवाया था। ठीक है, अगर बात की जाए <coughs> कहाँ करवाया था तो याद रखिएगा करवाया था कलकत्ता में। कहाँ करवाया था? कलकत्ता में। कब करवाया था? तो याद रखिएगा 1781 में। कब करवाया था? 1781 में ये करवाया था। ठीक, इसी के समय में 1782 में, इसी के समय में 1782 में संस्कृत कॉलेज इसने खुलवाया था। इसी के समय में संस्कृत कॉलेज खोला गया था 1782 में। कई बार पूछा जाता है जब संस्कृत कॉलेज की स्थापना हुई थी उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? तो याद रखिएगा warren hastings. क्या खोला था? यह था संस्कृत कॉलेज। किसने ओपन किया था? यह किया था जोनाथन, जोनाथन डंकन ने। किसने? जोनाथन डंकन ने। कहां पर ओपन किया था? तो याद रखिएगा बनारस में। कहां ओपन किया था? यह ओपन किया था बनारस ने। इसी के समय में, यह सेवेंटी एट्टी, एट्टी फाइव तक रहा है ना, इसी के समय में याद रखिएगा सत्रह सौ चौरासी में। कब? सत्रह सौ चौरासी में याद रखिएगा विलियम जोन्स ने। किसने? विलियम जोन्स ने। याद रखिएगा एक सोसाइटी की स्थापना की, क्या नाम था उसका? उस सोसाइटी का नाम था <coughs> Asiatic Society of Bengal. Asiatic Society of Bengal, क्या नाम था उसका? नाम था एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। ये है एक, ठीक है, ये एक आ, इसका क्या हो गया, ये एक हो गया आपका, इसे कह सकते हैं हम माइंड मैप। क्या हो गया? ये हो गया आपका एक माइंड मैप। एक काम जो आप लोगों को करना है वो ये, अभी एक और इसका पार्ट टू आएगा, वो नेक्स्ट वीडियो में आएगा, है ना, क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आपके सर पे भी भारी हो जाएगा, तो वो मैं नहीं चाहता हो, तो इसे नेक्स्ट पार्ट में आएगा वारेन हेस्टिंग्स से ही संबंधित दूसरा। पर एक काम जो आपको करना है वो ये कि इसको वीडियो को जो आपने देखा है, आप नीचे लिखकर बताइए कि इसमें कौन-कौन सी कमी जो आपको लगी, जो आपको लगता है कि हाँ यार ये वाली चीज़ ना थोड़ी सी बेहतर हो सकती है, ये वाली चीज़ को हम चाहते हैं कि ऐसे हमें एक शॉर्ट वीडियो मिल जाए, तो वो आप नीचे कमेंट में लिखकर बताइए। मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ, शॉर्ट वीडियो के जितने भी कमेंट आप देते हैं मैं उन सबके कमेंट पढ़ता हूँ। और अगर आपकी कोई शिकायत है, आपको लगता है कि यार नहीं इसमें ये चेंजेस हो सकते हैं, तो आ, खुला जो है कहते हैं ना कि आ, हाउस ओपन है, आप अपनी राय जो भी है वो आप कमेंट में लिखकर दे सकते हैं। कैसी लगी ये वीडियो ये भी आपको कमेंट में लिखकर जरूर बतानी है, ठीक है। तो आज की जो शॉर्ट वीडियो इसे यहीं खत्म करते हैं, बाकी का जो इसका सेकंड पार्ट है वो आपको कल मिल जाएगा और दूसरे आया part two, Warren Hastings part two में, ठीक है। आज के लिए इतना ही, चलिए धन्यवाद।